Hello friends, आपका फिर से TOTAL ROMP channel पर स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कि TRIANGLE क्या होता है, उसके प्रॉपर्टीज़, कितने टाइप्स होते हैं, उस सब के बारे में जानेंगे। चलिए पहले TRIANGLE के से जानते हैं क्या होता है TRIANGLE। A triangle is a type of polygon which has three sides and the two sides are joined end to end are called vertex of a triangle. TRIANGLE एक पॉलीगन है जो जिसके पास तीन साइड होते हैं और जो दो साइड मिलकर एक वर्टेक्स बनाते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, दो, ये एक साइड और ये एक साइड मिलकर एक वर्टेक्स बनाया, ये यहाँ पे एक साइड एक साइड मिलकर एक वर्टेक्स बनाया, यहाँ पे एक साइड और एक साइड मिलकर यहाँ पे वर्टेक्स बनाया। और एज क्या होता है, ये एज होता है, ठीक है, ये एज। और साइड कौन हो गया, ये एक साइड, ये एक साइड। ये हमारा TRIANGLE का एक डेफिनेशन अच्छा हो सकता है। आप एक ऐसे भी डेफिनेशन बोल सकते हैं, triangle is a polygon which has three side, three angle and three vertex. Angle भी होता है थ्री, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे एक एंगल, दो एंगल और एक थ्री एंगल। यहाँ पे three angle, one angle, two angle and three angle. यहाँ पे थ्री एंगल हो चुका है। अब चलते हैं कितने टाइप्स होते हैं उसके बारे में। यहाँ पे types of a triangle, equilateral triangle, isosceles triangle, scalene triangle. अब इसके डेफिनेशन के बारे में देख लेते हैं। Equilateral triangle, a triangle have all sides are equal. जो TRIANGLE जिसके पास ऑल जो एंगल है इक्वल साइड, वो इक्वल होता है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे फिगर है, इसका ये भी इक्वल है, ये भी इक्वल है, ये भी, all sides are equal, one side, two side and three sides. TRIANGLE में तीन साइड ही होता है जिसमें तीनों इसका इक्वल है। अब देख लेते हैं Isosceles triangle. A triangle having two sides are equal is called isosceles triangle. जिसके पास दो साइड्स इक्वल होता है, जैसे यहाँ पे देखिए एक साइड और ये साइड इक्वल है और जो यहाँ पे बड़ा वाला साइड है वो अनइक्वल होगा। अब देख लेते हैं Scelene triangle. A triangle having all sides of different length is called scalene triangle. और अब Scelene triangle में आते हैं जिसके पास कोई साइड्स इक्वल नहीं होता है, सब अनइक्वल होता है। एक साइड अनइक्वल है, ये भी अनइक्वल है, ये भी अनइक्वल है, इसके पास कोई भी इक्वल नहीं होता। ये हमारा TRIANGLE का टाइप्स है और इसके फिगर्स हैं, देख लीजिए। अब आगे क्या है, the sum of angle of a triangle is 180। किसी भी TRIANGLE का पूरा एंगल का सम क्या होता है ना, 180 डिग्री। कैसे, एक एक एंगल का 60 डिग्री होगा तभी 180 होगा, क्योंकि सब इक्वल होता है। अब चलिए, अब एंगल के बेस पे कितने टाइप्स ऑफ TRIANGLE है। यहाँ पे फर्स्ट है एक्यूट, सेकंड है राइट, थर्ड है Obtuse triangle. अब देखते हैं इसके definitions. Acute triangle, a triangle each of whose angle measure less than 90 degree is called an acute triangle. कहता है एक जिसमें एक TRIANGLE जिसमें ईच एंगल 90 डिग्री से लेस मेजर करे उसे Acute triangle कहते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे सब एंगल 90 डिग्री से कम है, यहाँ पे 55 है, 65 है, 60 है, सब 90 डिग्री से कम है, ये Acute triangle होगा। अब आगे देखते हैं राइट TRIANGLE. और TRIANGLE one of whose angle measure six ninety degree is called right triangle. कहता है जिसमें एक एंगल मेजर 90 डिग्री के बराबर है। यहाँ पे देख लीजिए फिगर में 90 डिग्री है, यहाँ पे एक, जिसे राइट TRIANGLE कहते हैं। राइट TRIANGLE में एक रहना चाहिए और ऐसे भी किसी भी TRIANGLE में एक से ज़्यादा राइट TRIANGLE होगा ही नहीं, होगा तो ये क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो सकता है, कुछ और हो जाएगा, लेकिन TRIANGLE में बस एक से ज़्यादा नहीं होता है राइट एंगल, इसे कहते हैं राइट TRIANGLE. अब चलते हैं Obtuse triangle पे। A triangle one of whose angle measure more than 90 degree is called an obtuse triangle. इसमें क्या कह रहा है, ऑल एंगल जो 90 डिग्री से ज़्यादा मेजर करता है। एक्यूट में क्या था, 90 डिग्री से कम, और ऑब्ट्यूस में क्या है, 90 से अबव। तो इसमें क्या होगा, 90 से अबव हो सकता है, 85 हो, अ, 95 हो, 105 हो, 180 हो, ये हो सकता है ऑब्ट्यूस एंगल में। अब क्या, अब आगे देखते हैं इम्पोर्टेंस पॉइंट, कुछ इंपॉर्टेंस पॉइंट है। Each angle of an equilateral triangle measure 60 degree. Equilateral triangle में क्या हम लोग देखे थे, ऑल जो ऑल एंगल मेजर था 60 डिग्री, तभी उसका ऑल साइड इक्वल होगा, तो 60 डिग्री ऑल मेजर करेगा उसका एंगल। अब सेकंड पॉइंट क्या है, the angle opposite to equal, equal sides of an isosceles triangle are equal. Isosceles triangle में साइड जो अपोजिट साइड था उसका इक्वल था, तो उसका एंगल भी इक्वल होगा। अपोजिट साइड इक्वल है तो उसका एंगल भी इक्वल ही होगा। अब देखते हैं last, a scalene triangle has no two angle equal. इस, अ, देखे थे हम लोग ने कि Scelene triangle में कोई भी साइड इक्वल नहीं था, तो उसमें कोई भी एंगल इक्वल नहीं होगा। चलिए ये सिंपल सा पॉइंट सब है और प्रॉपर्टीज है। ये आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जाते जाते वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।